हरे कृष्णा। सकट चौथ यानी गणेश जी का व्रत। इस दिन महिलाएँ अपनी संतान के लिए व्रत रखती हैं और पूरे दिन निर्जला रहकर व्रत करती हैं। रात को चाँद के आने पर अर्घ देती हैं और व्रत खोलती हैं। इस दिन गणेश जी और चौथ माता की पूजा की जाती है। ऐसा कहा जाता है कि सकट चौथ व्रत करने से संतान को लंबी आयु प्राप्त होती है और उनके संकट टल जाते हैं। सनातन धर्म की पूजा पाठ और व्रत में कथाओं का विशेष महत्व है। तो आइए सकट चौथ से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण कहानियाँ हैं जिसका हम श्रवण करते हैं। प्रथम कहानी। कहते हैं कि सतयुग में राजा हरिश्चंद्र के राज्य में एक कुम्हार रहता था। एक बार तमाम कोशिशों के बावजूद जब उसके बर्तन कच्चे रह जाते थे तो उसने यह बात एक पुजारी को बताई। उस पर पुजारी ने बताया कि किसी छोटे बच्चे की बलि से ही यह समस्या दूर हो जाएगी। इसके बाद उस कुम्हार ने एक बच्चे को पकड़कर आव में डाल दिया। वह सकट चौथ का दिन था। काफ़ी खोजने के बाद भी जब उसकी माँ को उसका बेटा नहीं मिला तो उसने गणेश जी के समक्ष सच्चे मन से प्रार्थना की। उधर जब कुम्हार ने सुबह उठकर देखा तो आव में उसके बर्तन तो पक गए थे, लेकिन बच्चा भी सुरक्षित था। इस घटना के बाद कुम्हार डर गया और राजा के समक्ष पहुंचकर उसने सारी कथा बताई। इसके पश्चात राजा ने बच्चे और उसकी माँ को बुलवाया। तो माँ ने संकटों को दूर करने वाले सकट चौथ की महिमा का वर्णन किया। तभी से महिलाएँ अपनी संतान और परिवार के सौभाग्य और लंबी आयु के लिए व्रत करने लगी। दूसरी कथा, एक साहूकार और एक साहूकारनी थे। वह धर्म पुण्य को नहीं मानते थे। इसके कारण उनके कोई बच्चे नहीं थे। एक दिन साहूकारनी पड़ोस के घर गई। उस दिन सकट चौथ था। वहाँ पड़ोसन सकट चौथ की पूजा करने के लिए कहानी सुन रही थी। साहूकारनी ने पड़ोसन से पूछा, तुम क्या कर रही हो? तब पड़ोसन बोली कि आज चौथ का व्रत है, इसलिए कहानी सुन रही हूँ। तब साहूकारनी बोली, चौथ के व्रत करने से क्या होता है? तब पड़ोसन बोली, इसे करने से अन्न धन, सुहाग, पुत्र सब मिलता है। तब साहूकारनी ने कहा, यदि मेरा गर्भ रह गया तो मैं सवा सेर तिलकुट करूँगी और चौथ की व्रत करूँगी। श्री गणेश भगवान की कृपा से साहूकारनी का गर्भ रह गया तो वह बोली कि मेरे लड़का हो जाए तो मैं ढाई सेर तिलकुट करूँगी। कुछ दिनों बाद उसका लड़का हो गया तो वह बोली कि हे भगवान, मेरे बेटे का विवाह हो जाए तो मैं सवा पाँच सेर का तिलकुट करूँगी। कुछ वर्षों बाद उसके बेटे का विवाह तय हो गया और उसका बेटा विवाह करने चला गया, लेकिन उस साहूकारनी ने तिलकुट नहीं किया।
इस कारण से चौथ देव क्रोधित हो गए और उन्होंने फेरों से उसके बेटे को उठाकर पीपल के पेड़ पर बिठा दिया। सभी वर को खोजने लगे, पर वो नहीं मिला। हताश होकर सारे लोग अपने अपने घर को लौट आए। इधर जिस लड़की से साहूकारनी के लड़के का विवाह होने वाला था, वह अपनी सहेलियों के साथ गणगौर पूजन करने के लिए जंगल में दूब लेने गई। तभी रास्ते में पीपल के पेड़ से आवाज़ आई, ओ मेरी अर्धब्याही। यह बात सुनकर जब लड़की घर आई तो उसके बाद वह धीरे धीरे सूख कर कांटा होने लगी। एक दिन लड़की की माँ ने कहा, मैं तुझे अच्छा खिलाती हूँ अच्छा पहनाती हूँ, फिर भी तू सूखती जा रही है, ऐसा क्यों? तब लड़की अपनी माँ से बोली कि वह जब भी धूप लेने जंगल जाती है तो पीपल के पेड़ से एक आदमी बोलता है कि ओ मेरी अर्धब्याही, उसने मेहंदी लगा रखी है और सहरा भी बाँध रखा है। तब उसकी माँ ने पीपल के पेड़ के पास जाकर देखा, यह तो उसका जमाई ही है। तब उसकी माँ ने जमाई से कहा, यहाँ क्यों बैठे हैं? मेरी बेटी तो अर्धब्याही कर दी और अब क्या लोगे? साहूकारनी का बेटा बोला, मेरी माँ ने चौथ का तिलकुट बोला था, लेकिन नहीं किया, इसलिए चौथ माता ने नाराज़ होकर यहाँ बैठा दिया है। यह सुनकर उस लड़की की माँ साहूकारनी के घर गई और उससे पूछा कि तुमने सकट चौथ का कुछ बोला है क्या? तब साहूकारनी बोली, तिलकुट बोला था। उसके बाद साहूकारनी बोली, मेरा बेटा घर आ जाए तो ढाई मन का तिलकुट करूँगी। इससे श्री गणेश भगवान प्रसन्न हो गए और उसके बेटे को फेरों में लाकर बैठा दिया। बेटे का विवाह धूमधाम से हो गया। जब साहूकारनी के बेटा और बहू घर आ गए, तब साहूकारनी ने ढाई मन तिलकुट किया और बोली, हे चौथ देव, आपके आशीर्वाद से मेरे बेटा बहू घर आ गए, जिससे मैं हमेशा तिलकुट करके व्रत करूँगी। इसके बाद सारे नगरवासियों ने तिलकुट के साथ सकट व्रत करना प्रारंभ कर दिया। हे सकट चौथ, जिस तरह साहूकारनी को बेटे बहू से मिलवाया, वैसे ही हम सबको मिलवाना। तीसरी कथा। एक शहर में देवरानी जेठानी रहती थी। देवरानी गरीब थी और जेठानी अमीर थी। देवरानी हमेशा गणेश जी का पूजन और व्रत करती थी। देवरानी का पति जंगल से लकड़ी काटकर बेचता था। देवरानी घर का खर्च चलाने के लिए जेठानी के घर काम किया करती और शाम को बचा हुआ खाना लेकर जाती। माघ महीने में गणेश जी का व्रत सकट चौथ देवरानी ने रखा। उसके पास पैसे नहीं थे, इसलिए उसने तिल व गुड़ लाकर तिलकुट्टा बनाया, पूजा करके तिल चौथ की कथा सुनी और जेठानी के यहाँ काम करने चली गई। सोचा, शाम को चंद्र को अर्घ देकर जेठानी के यहाँ से लाया खाना और तिलकुट्टा खाएगी। शाम को जब जेठानी के घर खाना बनाया तो उसकी जेठानी का व्रत होने के कारण सभी ने खाना खाने से मना कर दिया।
अब देवरानी ने जेठानी से बोला, आप मुझे खाना दे दो जिससे मैं घर जाऊं। इस पर जेठानी ने कहा कि आज तो किसी ने भी खाना नहीं खाया है, तुम्हें कैसे दे दूं? तुम सवेरे ही बचा हुआ खाना ले जाना। देवरानी उदास मन से घर चली आई। देवरानी के घर पर पति और बच्चे सब आस लगाए बैठे थे कि आज तो त्योहार है, इसलिए कुछ पकवान आदि खाने को मिलेगा। लेकिन जब बच्चों को पता चला कि आज तो रोटी भी नहीं मिलेगी तो बच्चे रोने लगे। उसका पति भी बहुत क्रोधित हो गया और कहने लगा कि दिन भर काम करने के बाद भी वह दो रोटी नहीं ला सकती। अपने परिवार की यह दशा देखकर वह बेचारी गणेश जी को याद करती हुई रोते रोते पानी पीकर सो गई। उस दिन सकट माता बुढ़िया माता का रूप धरकर देवरानी के सपने में आई और कहने लगी, सो रही है या जाग रही है? वह बोली, कुछ सो रही हूँ और कुछ जाग रही हूँ। बुढ़िया बोली, भूख लगी है, खाने के लिए कुछ दे। देवरानी ने कहा, क्या दूं, मेरे घर में तो अन्न का एक दाना भी नहीं है। जेठानी बचा कुचा खाने को देती है, आज वो भी नहीं मिला। पूजा का बचा हुआ तिलकुट्टा छीके पे पड़ा है, वही खा लो। सकट माता ने तिलकुट खाया और उसके बाद कहने लगी, निमटाई लगी है, कहाँ निमटे? उसने कहा, यह खाली झोपड़ी है, आप कहीं भी जा सकती हो, जहाँ इच्छा हो वहीं निमट लो। फिर सकट माता बोली, अब कहाँ पोछूं? इस पर देवरानी को गुस्सा आया कि कब से परेशान किए जा रही है, सो बोली कि मेरी साड़ी में पोछ लो। देवरानी जब सुबह उठी तो यह देखकर हैरान रह गई कि पूरा घर हीरो और मोतियों से जगमगा उठा। उस दिन देवरानी जेठानी के यहाँ काम पर नहीं गई। जेठानी ने कुछ देर तो राह देखी, फिर बच्चों को देवरानी को बुलाने भेज दिया। जेठानी ने सोचा, कल खाना नहीं दिया था, इसलिए शायद देवरानी बुरा मान गई। बच्चे बुलाने गए, चाची चाची, तो देवरानी ने कहा कि बेटा बहुत दिन तेरी माँ के यहाँ काम कर लिया। बच्चों ने घर जाकर माँ से कहा कि चाची का पूरा घर हीरे और मोतियों से जगमगा उठा है। जेठानी दौड़कर देवरानी के पास आई और पूछा कि यह सब कैसे हो गया। देवरानी ने उसके साथ जो हुआ वह सब कह डाला। उसने भी वैसा ही करने की सोची। उसने भी सकट चौथ के दिन तिलकुटा बनाया। रात को सकट माता उसके भी सपने में आई और बोली, भूख लगी है, मैं क्या खाऊं? जेठानी ने कहा, आपके लिए छीके में रखा है, फल और मेवे भी रखे हैं, जो चाहो सो खा लो। सकट माता बोली, अब निपटे कहाँ? जेठानी बोली, मेरे इस महल में कहीं भी निपट लो। फिर उन्होंने बोला कि मैं पोछूं कहाँ? जेठानी बोली, कहीं भी पोछ लो। सुबह जब जेठानी उठी तो घर में बदबू गंदगी के अलावा कुछ नहीं था।
ये सब देख जिठानी के पति को बहुत क्रोध आया। उसने कहा कि तेरे पास भगवान का दिया सब कुछ था, फिर भी तूने लालचवश ये सब किया। अब इसकी सजा तुझे मिल रही है। जिठानी जितना घर को साफ़ करती, घर माया युक्त होकर और ही गंदा हो जाता। तब उसने भगवान श्री गणेश से प्रार्थना की। गणेश भगवान ने कहा कि पहले तू अपनी संपत्ति का आधा भाग अपनी देवरानी को दे, तभी तेरे दुख दूर होंगे। जिठानी ने अपनी संपत्ति का आधा भाग अपनी देवरानी को दे दिया, लेकिन चूल्हे के नीचे दबा हुआ एक घड़ा सोना वह मन में ही दबाए रखा कि इस सोने के बारे में तो किसी को भी कुछ नहीं पता। जब बंटवारा हो गया तो उसने भगवान गणेश से कहा, भगवान, अब अपनी माया को हटा लो। तब भगवान गणेश ने कहा कि पहले चूल्हे के नीचे गड़े धन का बंटवारा कर और साथ ही ताखे पे रखी दो सुइयों का भी बंटवारा कर, तभी तेरे दुख दूर होंगे। अब जिठानी ने वैसा ही किया। भगवान ने उसे एक एक सुई का भी बंटवारा करवा दिया। इसके बाद सारी माया आपे आप खत्म हो गई। भगवान ने जैसे देवरानी को सुख दिया, वैसा ही सुख सबको देना। लेकिन जैसा दुख जिठानी को दिया, वैसा दुख किसी को ना दे। इसी के साथ आज की सुंदर कथा का समापन करती हूँ। आशा करती हूँ आपको आज की कथाएँ पसंद आई होंगी। पसंद आई हो तो नीचे लाइक और कमेंट ज़रूर करेंगे। साथ ही चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। हम मिलेंगे ऐसे ही सुंदर कथाओं के साथ। तब तक के लिए राधे राधे।